तो आज के वर्काउट स्टार्ट करते हैं तो जैसा कि मैं हर वीडियो में करता हूँ किसी भी वर्काउट से पहले फुल बोड़ी स्टेचिंग बहुत ही जादे जरूरी है ताकि आपके पुरे शरीर में ब्लड फ्लो हो सके और आपकी सारी मसल्स एक्टिव हो सके तो लेस स्टार्ट आज शोल्डर वर्काउट है तो इसके लिए शोल्डर के स्टेचिंग थोड़ी सी में एक्ष्टा करूंगा करूंगा तो हम सबसे पहले वाम अप सेट मारते हैं पुश अप्स वैसे तो मैं फोटी मारता हूँ आप अपने हिसाब से आपकी कैफिसेटे के हिसाब से आप मार सकते हो और इसके भी आपको दो सेट मारने हैं कॉम्बाइड विट पुलप्स तो आप पुलप्स मार सकते हो पुशिते हैं के साथ में इट इस वर्म अप सेट तो लेस्स स्टार्ट दो सोल्डर वर्क आउट सबसे पहले हम मारेंगे आप साइट से भी देख सकते हो और वैसे आज हम छूल्डर के तीनों मसल को ट्रेन करेंगे फ्रंड डेल मिड डेल और रिर डेल इसके भी आपको तीन सेट मारने हैं ट्वणिफवाइब ट्वण्टी एंड फिप्टीन एक्स एक्सरसाइज है डंबल लिटरल राइज हम मारते हैं जिम में बड हम यहां पर मारेंगे इस्टून लिटरल राइज तो इसके भी आपको तीन सेट मारने हैं आप साइट से भी देख सकते हो तो आपको स्रिप शोल्डर में प्रेशर लाना है और बाकि कोई भी मसल इंकलूट नहीं करनी है तो नेक्स्ट एक्सेसाइज है स्टोन अप्राइट रो जो हम बारवल से मारते थे बट यहां पर हम स्टोन से मारेंगे आपको स्रिप शोल्डर मसल को इंकलूट करना है बाकि कोई भी मसल इंकलूट नहीं करनी है तो next exercise है जिसके भी आपको three set मारने है इसको कहते हैं stone front rise तो आपको body का कोई भी muscle include नहीं करना है इसको shoulder muscle से uplift करना है तो यह next exercise है जिसके आपको three set मारने है continuously यह आपके front del, mid del और rear del के लिए है इसको बोलते हैं lateral rise, front rise तो इन exercise को properly मारना है तो next exercise है stone face pull up इसके भी आपको three set कम मारने है 25, 20 and 15 जे बोलते हैंज बहाई है आज हमने शुल्डर वर्काउट किया और कल मैं मिलता हूँ आपको बाइसब वर्काउट के सान तब तक के लिए सी यू